दोस्तों, आपने थंबनेल पे देखा होगा CandleSticks का एक ऐसा झूठ जो आप लोगों को बहुत परोसा जाता है। हम जैसे कंटेंट क्रिएटर्स इतने सारे कोर्सेज बनाते हैं, candlestick patterns, कैंडलस्टिक ये, कैंडलस्टिक वो है, जापानीज CandleSticks, ये CandleSticks, और डॉजी पे ऐसा बिहेव करना है, नॉन डॉजी पे ऐसा बिहेव करना है, बुलिश कैंडल ये होगी, पियर्सिंग कैंडल ये होगी, फलाना दिखाना क्या नहीं। आप में से अगर किसी ने CandleSticks के ऊपर कोर्सेज किए हैं या बहुत सारी वीडियोस देखी हैं तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करके बताना, ताकि ये वीडियो इंटरेक्टिव हो, हम और आप आपस में बातें कर सकें और एक दूसरे को समझा सकें कि बाजार में ट्रेड करने के लिए क्या जरूरी है। इस वीडियो को बनाने का पर्पस है कि आपको अगर ऐसी चीजें बेची जा रही हैं जहां पे आपको ये कहा जाता है कि CandleSticks को समझ लो, सब कुछ समझ में आ जाएगा, ये आधा सच है। पहले हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि CandleSticks होती क्या है। बिल्कुल भी डेफिनेशन में नहीं जाऊंगा तो वीडियो स्किप करने की जरूरत नहीं है, तो रुक जाओ। शायद आपसे अगर मैं सवाल पूछूं जिसको CandleSticks के बारे में सब कुछ पता है, तो आपके लिए भी ये जो सच मैं इस वीडियो में आपके लिए लेके आया हूं वो शायद इंटरेस्टिंग होने वाला है। और ये वीडियो बिल्कुल भी किसी क्लिक बेट की तरह नहीं है, ना ही मुझे व्यूज का लालच है कि ज्यादा से ज्यादा लोग देखें तो ही मजा आने वाला है। यूट्यूब से मेरी जो इनकम है बहुत थोड़ी सी है, उसके ऊपर मेरे घर का गुजारा नहीं चलता, मेरा गुजारा मेरे अपने सोर्सेज ऑफ इनकम से चलता है। तो उसके लिए निश्चिंत रहिए कि वीडियोस में पैसे कमाने के लिए बनाता हूँ। मैं वीडियोस बनाता हूँ आपका प्यार कमाने के लिए, आपका साथ कमाने के लिए, है ना। अगर आपका मुझे भरोसा है, मेरा आप पे भरोसा है, तो बहुत चीजें मिलकर हम कर सकते हैं। तो CandleSticks को समझने के लिए, CandleSticks को समझने से पहले आपको छोटा सा काम करना है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि कंटेंट आपसे मिस ना हो। क्योंकि आज मैंने एक वीडियो डाली है आपके सामने, मैं नौ अप्रैल को वीडियो शूट कर रहा हूं, हो सकता है वीडियो आपके पास में दस को हो जाए, ग्यारह को हो जाए, पता नहीं है, बट ये वीडियो वैलिड रहेगी, इसके लिए परेशान होने की जरूरत नहीं, क्योंकि बहुत बड़े सच की हम बात करने वाले हैं। आज नौ अप्रैल को इवनिंग में छह बजे, डेली शाम को छह बजे एक वीडियो आती है, मॉर्निंग में सात बजे एक वीडियो आती है उस दिन के ट्रेड के बारे में। फेक ट्रेडिंग स्कैम्स के बारे में कुछ एक्सपोजर किया है, इसको जाके जरूर देखना, कहीं आप भी इस ट्रेडिंग स्कैम के शिकार ना हो रहे हो, बहुत ही ज्यादा जरूरी है, इसको जरूर जाके देखिएगा। चैनल के ऊपर बहुत कंटेंट है, आप चैनल को गो थ्रू कर सकते हैं। अब आपसे ये पूछता हूं, कैंडलस्टिक एग्जैक्टली है क्या? CandleSticks आप कहेंगे जापानीज CandleSticks होती हैं, इसमें विक ऊपर होती है, एक विक नीचे होती है, बीच का जो पार्ट होता है वो बॉडी कहलाता है, है ना। ये चीज समझ में आती है, सब सबने ये सब ज्ञानबाजी पढ़ी है। पर एग्जैक्टली अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करूं तो कैंडलस्टिक एग्जैक्टली है क्या, होता क्या है, और क्या हम वाकई इन डॉजी के बेसिस पे, है ना, और ये स्पिनिंग टॉप्स के बेसिस पे, कुछ अगर बुलिश एनगल्फिंग या बेरिश एनगल्फिंग की बात करें, बुलिश एनगल्फिंग मिल रही है, प्राइस गिर रहा है, है ना। सोच के देखिए, ये एनगल्फिंग हुई ना, ये कैंडल एनगल्फ हो गई, इस कैंडल ने पूरा एनगल्फ कर लिया, पूरा नहीं हुआ, थोड़ा पार्शियल है। आप ये मोरी बोजू कैंडल है, इतनी बड़ी मोरी बोजू, इतनी बड़ी सेलिंग कैंडल के बाद में प्राइस ऊपर चला गया, है ना। क्यों? क्या यहाँ पे आपके स्टॉप लॉस नहीं हिट हुए होंगे? हुए होंगे ना। पर सबसे पहले समझते हैं, मैं आपको मेरी डेफिनेशन देता हूँ, CandleSticks की डेफिनेशन मेरी क्या है, आपको पता होना चाहिए। जी हाँ, CandleSticks दो तीन तरह की होती हैं। आप हेकिनिशी पे काम कर सकते हैं, आप नॉर्मल CandleSticks पे काम कर सकते हो, और बहुत सारे तरीके अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे तरीके हैं ट्रेड करने के, है ना। मेन जो मुख्य है वो हेकिनिशी है। रैंको पे भी बहुत लोग काम करते हैं, फॉलो कैंडल्स पे काम करते हैं लोग, कैंडल्स पे करते हैं, बार्स पे काम करते हैं, बहुत चीजें हैं। तो चलिए पहले बताता हूँ मैं CandleSticks को क्या समझता हूँ। आप अपनी डेफिनेशन मुझे जरूर बताइएगा ताकि रिलेशनशिप बना रहा है। मेरे हिसाब से CandleSticks कुछ नहीं है, सिर्फ उस गिवन टाइम फ्रेम पे, चाहे वो टाइम फ्रेम एक मिनट का हो, पांच मिनट का हो, एक दिन का हो, एक हफ्ते का हो, एक महीने का हो, उस टाइम फ्रेम पे, उस पर्टिकुलर समय पे होने वाले बायर्स और सेलर्स के बीच की लड़ाई को हम CandleSticks कहते हैं। उस समय पे कौन जीत रहा है, बायर जीत रहे हैं या सेलर्स जीत रहे हैं, पोजीशन बाय साइड में ज्यादा बनाई जा रही है या सेल साइड में बनाई जा रही है, इसे हम कहते हैं CandleSticks. और CandleSticks है क्या? ये एक सॉफ्टवेयर है। इस सॉफ्टवेयर के अंदर में कोडिंग की गई है, क्योंकि मेरा जो बैकग्राउंड है वो I T background भी है। मेरी first qualification master in computer application थी, एम सी ए, जो मैंने पहले किया था, बाद में मैंने एम बी ए फाइनेंस किया था, उसके बाद मैं आपके साथ जुड़ा हूँ। I T का जब बबल बस्ट हुआ था नाइनटी एट नाइनटी एट में, उस टाइम मेरी एम सी ए कंप्लीट हुई थी, नौकरी नहीं मिली, एम बी ए फाइनेंस करना पड़ा। दुनिया की तरह हमने भी सेल्स मार्केटिंग की बहुत नौकरियां की है। सत्रह साल नौकरी करने के बाद में शेयर बाजार पे दो हज़ार सत्रह के बाद से आपके साथ सोशल मीडिया पे अवेलेबल हूं, बाजार को अपने ढंग से आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूं। तो यहां पे इस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम पे आपको क्या दिखाई देगा, भैया ये हाई है तो यहां तक प्राइस को लेके गए, ये लो है यहां तक प्राइस को लेके आए, यहां क्लोजिंग हुई। रेड कैंडल पे क्या होगा कि ये हाई था, ये बॉटम था, बता नीचे तक आया, यहां क्लोजिंग हुई, बस ये तो सबको मालूम ही है। पर एग्जैक्टली है क्या? ये तो कोडिंग है। जो डेटा इस CandleSticks के बीच पीछे से आ रहा है वो डेटा इसका कलर रेड या हरा कर सका है। आप इसको ऑरेंज कर सकते हो, येलो कर सकते हो, नहीं पता तो आप किसी भी CandleSticks के ऊपर जाओ, आप इसकी सेटिंग को चेंज कर सकते हो। बहुत सारी सेटिंग चेंज करने के तरीके हैं, कलर चेंज हो जाएंगे, ग्राफ के ऊपर जाओ, सेटिंग पे जाओ, सब चेंज हो जाएगा, है ना। ये ग्राफ सेटिंग चेंज करने का वीडियो नहीं है। अब अगर मुझे ये पता हो, अब इसको सिर्फ इतना सा समझेंगे हम बैठ के क्या कि भैया इस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम पे किसी भी CandleSticks को पकड़ते हैं, फॉर एग्जांपल इस डॉजी की बात हम करते हैं, इस डॉजी कैंडल पे हुआ क्या है, सपोज कीजिए इस कैंडल की बात करते हैं तो ये हाई था, ये लो था, ये इसकी बॉडी थी, ठीक है। इससे क्या पता लग रहा है कि नीचे की जो शेडो है वो ऑलमोस्ट ऊपर की शेडो से इक्वल है, इसीलिए इसको डॉजी कहते हैं। मतलब इस वाले CandleSticks के ऊपर में, इस वाले टाइम फ्रेम के ऊपर में प्राइस ने आपको डॉज कर दिया, करेक्ट। मतलब ना बायर जीते ना सेलर्स जीते, प्राइस यहीं के यहीं क्लोज हो गया जहां वो जिसके आसपास वो खुला था। ऐसा ही कुछ यहां हुआ, बट इसको लोग इन्वर्टेड हैमर कह देंगे क्योंकि इसका विक ऊपर की साइड में है। CandleSticks इतनी ही सिंपल है कि अगर विक ऊपर की साइज है, ऊपर की साइड में है तो ये बियरिश कैंडल है, बस बियरिश कैंडल है, इसको इतना ही समझ लीजिए, यही बेसिक्स काफी हैं। अगर विक नीचे की तरफ में ज्यादा है तो उसको बुलिश कह सकते हैं।
अब आप कहेंगे सर ध्यान से देख लो, कैंडल तो रेड है, कैंडल को छोड़ दीजिए, खाली बताने की कोशिश कर रहा हूं। लीजिए आपकी तसल्ली के लिए, अगर ये कैंडल है और ये विक है और इसका कलर बेशक से रेड है, बेशक से रेड कलर है, अगर विक नीचे बढ़ी है तो बायर ने इसको पुश किया है, बात समझ रहे हैं? तो ये बुलिश कैंडल है। CandleSticks में सिर्फ आप ये देखिए कि बाइंग प्रेशर है या सेलिंग प्रेशर है, वो एक महीने का भी हो सकता है मंथली चार्ट के ऊपर में, वो वीकली भी हो सकता है वीकली चार्ट के ऊपर में, डेली चार्ट के ऊपर में, सब चीज हो सकती है। तो आप कहेंगे कौन सा प्लेटफॉर्म है? ये प्लेटफॉर्म फायर्स का है, बहुत ही इंटरेस्टिंग प्लेटफॉर्म, बहुत ही आसान है। फ्यूचर ऑप्शंस को ट्रेड करने वालों के लिए तो बहुत ही रामबाण है, बहुत कमाल की चीज है। इंस्टा ऑप्शंस का फीचर इतना बढ़िया फीचर लगता है मुझे ऑप्शंस को ट्रेड करने के लिए कि आप इसमें से इतना पैसा बना सकते हैं, आप सोच नहीं सकते। अगर आपको ये काम करना आ जाए तो, कंडीशंस हैं, काम करना आ जाए तो कैसे काम करना धीरे धीरे सिखा दूंगा, है ना। तो फायर्स का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, go and open your free demat account now. अब यहाँ पे काम क्या है, चलो फायर्स की थोड़ी सी मार्केटिंग भी होगी, फायर्स वाले भी खुश हो जाएंगे, है ना। हमें CandleSticks के उस सच के बारे में बात करनी जो आपने थंबनेल पे देखा था। अब मैं आपसे ये पूछता हूं, आपको बहुत सारे लोगों ने ये कह दिया कि भैया जो काम करना है CandleSticks के ऊपर करो, और CandleSticks के ऊपर आपको काम करना है तो मैं आपसे एक एक चीज पूछता चलूंगा, आप मुझे सिर्फ जवाब देंगे, सिर्फ जवाब देंगे, और जिस कैंडल की मैं आपसे पूछूंगा उसका रिप्लाई कीजिएगा। एक क्लास है, ये वीडियो जरूर रिकॉर्ड हो रहा है, वीडियो लंबा जरूर हो सकता है, I hope ये इंटरेस्टिंग होगा, आप इससे बात करेंगे और मुझे इस चीज का जवाब देंगे। इसलिए मैं वीडियो को बहुत स्लो बना रहा हूं, क्लास की तरह से बना रहा हूं, ताकि आप इसका रिप्लाई कर सके। मैं आपके सब क्वेश्चंस के रिप्लाई करूंगा जो मुझे रिप्लाई करने होंगे, आपके सब क्वेश्चंस के ऊपर रिप्लाई जरूर आएंगे। अगर मान लीजिए प्राइस बहुत देर से यहां पे चल रहा है, बहुत देर से प्राइस यहां चल रहा है, यहां, अब आपको देखना है सिर्फ इस लास्ट कैंडल को जो रेड कैंडल दिखाई दे रही है, क्या आप इस कैंडल से बता सकते हैं अगली कैंडल क्या खुलने वाली है? आपको पांच सेकंड का समय देता हूं, आपका काउंटडाउन होता है begin now. One two three four five. Reply comment section में कमेंट चाहिए। मैं तो नहीं बता सकता कि अगली कैंडल क्या होने वाली, क्या आप बता सकते हैं? आपने बहुत सारे कोर्सेज किए होंगे, बहुत से लोगों ने सिखाया होगा, बहुत सारी वीडियोस आपने देखी होगी, hammer, engulfing, doji, shooting star, फलाना ये वो, है ना, बहुत चीजें। बताओ लास्ट लास्ट के बाद लास्ट कैंडल क्या बनने वाली है, नेक्स्ट कैंडल क्या बनने वाली है, नहीं पता। चलो एक ट्राई और करते हैं। अगर मान लो एक कैंडल और इसको खींच देते हैं, मान लो, है ना, देखो एक कैंडल और खींचते हैं, ये बस बियरिश कैंडल, करेक्ट। अब ये बताओ इस कैंडल के बाद क्या ट्रेड लोगे आप, क्योंकि देखो लोअर हाई बन गया, लोअर लो बन गया, नेक्स्ट कैंडल क्या होनी चाहिए, क्या आप बता सकते हैं? नाइंटी परसेंट लोग कहेंगे कि बियरिश कैंडल है, हाँ या ना। हो सकता हो, मुझे भी नहीं पता, वीडियो बिल्कुल आपके सामने बना रहा हूं, और हाँ ऑफलाइन वीडियो है, इतना बड़ा चार्ट मुझे याद भी नहीं रहेगा। आपको पता है, आप बोलेंगे कि भैया आपको तो पता था, मैं कुछ यहाँ प्रेडिक्शन नहीं करने वाला हूं, समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि क्या कैंडल स्टिक को देख के आप नेक्स्ट ट्रेड इनिशिएट कर सकते हो। नेक्स्ट कैंडल हमारी बनती है रेड, फिर रेड, अब मैं यहां रोक देता हूं। ये चार लगातार रेड कैंडल बनने के बाद में जो अच्छे अच्छे लोग कंफर्म हो जाएंगे, भैया बेरिश स्टार्ट हो गया ट्रेड, यहां माल बेचो, क्योंकि आपको ये सिखाया गया है कि लगातार it is a falling trend, it is a bearish trend. जैसे ही अगली कैंडल ग्रीन बनती है, जैसे ही अगली कैंडल ग्रीन बनती है, आपके तोते उड़ जाते हैं। क्यों उड़ जाते हैं? आपने अभी तो कंफर्मेशन ली थी कि बाजार बेरिश है, अचानक से ग्रीन कैंडल, और उस ग्रीन कैंडल ने पिछली कैंडल का हाई भी क्रॉस किया, क्लोजिंग पिछली कैंडल के आसपास आई, बॉटम भी पिछली कैंडल के आसपास रहा। तो या तो आप रुक जाओगे, एक और कैंडल का वेट करोगे, बट आप में से नब्बे परसेंट लोग यहां पे ट्रेड से एग्जिट हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी चार कैंडल बेरिश कैंडल बन चुकी है। ये आपने सीखा है, ट्रेड नेगेटिव है। जैसे ही नेक्स्ट आप यहां एग्जिट होते हैं और नेक्स्ट कैंडल आपकी बड़ी सारी रेड कैंडल बनती है, बिल्कुल लास्ट कैंडल पे वेट करना, यहां वॉच करना है आपको। क्या आप यहां डिसाइड कर पाएंगे? आप यहां से निकलोगे फिर दोबारा घुसोगे, घुसोगे, अगली कैंडल क्या बनने वाली है अपने को मालूम नहीं है, बेरिश। उसके बाद फिर जैसे ही फिर से बुलिश कैंडल आएगी आप क्या ट्रेड करोगे? मतलब बुलिश बेरिश बुलिश बेरिश करते करते क्या आप पक नहीं जाओगे? चलो इसके बाद एक एग्जांपल और लेते हैं। फॉर एग्जांपल मान लीजिए दिन ये सोच भूल जाइए कि चार्ट आपके सामने था, भूल जाइए। ये इतनी बड़ी कैंडल फॉर एग्जांपल दिन की पहली कैंडल है, सोच लीजिए पहले एक मिनट की कैंडल है, पहले पांच मिनट की कैंडल, ये कैंडल है। अब आपको ट्रेड लेना है। जैसे ही ये कैंडल खुली, इतनी बड़ी कैंडल जिसका जहां से बाजार ओपन हुआ वहीं से बाजार नीचे की तरफ चला गया। It is a kind of, not exactly, छोटा सा विक है, but kind of marubozu candle, correct. ऐसी कैंडल के ऊपर में क्या ट्रेड लोगे? नाइंटी परसेंट लोग यहां बेरिश ट्रेड लेंगे, हंड्रेड परसेंट लोग, हंड्रेड परसेंट कह दूंगा क्योंकि रिटेलर्स के पास समझ नहीं होती, रिटेलर्स के पास में टूल नहीं होते हैं। यहां पे इतनी बड़ी बेरिश कैंडल के बाद में आपको करना क्या है, नेक्स्ट कैंडल जैसी आपकी फॉर्म होती है, bearish bullish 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 bullish, क्या हुआ? कहां गई CandleSticks पैटर्न, कहां गए? ये तो बड़ी डेंजरस कैंडल थी, ये पूरा का पूरा ट्रेड रिवर्स हो गया। क्या आप इसको कैप्चर कर सकते थे? इस वीडियो का पर्पस आपको स्ट्रैटेजी सिखाना नहीं है, इस वीडियो का पर्पस है आपको उस सच से रूबरू कराना जो आपसे छुपाया जाता है, जो बहुत सारे हमारे जैसे ही लोग कंटेंट क्रिएट करते हैं, माल बेचते हैं। मैंने आपको कहा था जैसे ही चैनल के ऊपर एक लाख सब्सक्राइबर्स होंगे आपके लिए सरप्राइज आने वाला है। सरप्राइज को आने में थोड़ा सा समय और लगेगा, वो आपके लिए तैयार हो रहा है। फ्री में आपके लिए ऐसा ऐसा कंटेंट पोस्ट करने वाला हूं जो शायद आपको बड़े से बड़े पेड कोर्सेज में भी ना मिले, या बड़े से बड़े पेड कोर्सेज उस कंटेंट को बेवजह बेच रहे हैं। सब चीजें आने वाली हैं। मैंने आपको पहले से कहा था A to Z, A to Z यहां सिखाऊंगा फ्री में।
ऐसे कुछ प्रीमियम कंटेंट्स होंगे जिसके आपसे पैसे लिए जाएंगे। मैं पहले बता रहा हूँ, पैसे लूंगा, सीरियस कंटेंट के पैसे लूंगा, वो भी पता है कितने से, अफोर्डेबल, जस्ट लाइक पीनट्स, है ना, बहुत ऐसे खर्चे पे जो पूरा हिंदुस्तान उसको अफोर्ड कर सकता है। वो सब चीजें, वो भी क्यों लूंगा? अरे भाई ऐप बनाने के पैसे लगते हैं, सीक्रेट शायद लीक हो रहा है ना, ऐप बन रही है आप लोगों के लिए, पहला सरप्राइज, ऐप बन रही है आप लोगों के लिए, ठीक है ना। वो ऐप जो आपके दिमाग के पुर्जे खोल देगी, आपको समझाएगी बाजार को कैसे ट्रेड करना है, एक प्रोफेशनल कैसे ट्रेड करता है, ऐसी ऐसी टूल्स उसमें फ्री मिलने वाली है, आप सोच भी नहीं सकते। पेड कंटेंट भी होगा, पेड कौन सा कंटेंट होगा, इतना अफोर्डेबल कंटेंट आने वाला है, आप सोच नहीं सकते। बन जाने दीजिए, बाद में इसकी तारीफ कीजिएगा, गाली दीजिएगा बाद में, बट बन जाने दीजिए। और भी सरप्राइज आने वाले, पहला सरप्राइज तो आपको मैंने हिंट दे दिया, तो चैनल पे बने रहो, सब यहाँ ही मिलने वाला है। तो यहाँ पे आप CandleSticks के प्योर बेसिस पे आप काम नहीं कर सकते। ये बाजार यहाँ जाने के बाद फिर से गिरने लगा, फिर से गिरने लगा, आपने देखा भैया ये तो रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस की तरह काम किया, फिर बाजार गिरा, आपने शॉर्ट मारा, शॉर्ट मारा, फिर बाजार आपके अगेंस्ट, करेंगे क्या, फिर बाजार आपके अगेंस्ट, फिर बाजार गिरने लगा। तो जिन लोगों को जब तक ट्रेंड को आइडेंटिफाई करना नहीं आएगा, ये CandleSticks आपको धोखा देती रहेंगी, आपका पैसा आपसे लेती रहेंगी, आपको काम करने नहीं देंगी। तो आज के बाद CandleSticks के ऊपर वीडियोस देखना बंद कीजिए, वो कुछ नहीं होती है। CandleSticks सिर्फ वो टाइम फ्रेम पे बायर्स और सेलर्स के बीच का टग ऑफ वॉर है। किस समय बायर जीत रहे हैं, किस समय सेलर्स जीत रहे हैं, कौन उस समय ज्यादा क्वांटिटी में आ रहा है, बायर ज्यादा आ रहे हैं या सेलर ज्यादा आ रहे हैं, ये डिसाइड करेगा बाजार के ट्रेंड को। तो CandleSticks के बेसिस पे अगर आप ट्रेड करते रहेंगे, रैंडम चाहिए, random. Look at this candle, scary scary candle. देखिए इस कैंडल को, क्या आप मुझे बताएं, क्या आप इस कैंडल के ऊपर में बेयरिश ट्रेड नहीं लेंगे? क्या नहीं लेंगे? यस प्लीज प्लीज रिप्लाई लिखिए, शर्म मत कीजिए भाई, एक कमेंट डालना है, इंटरेक्शन चल रही, क्लास चल रही है ना, वीडियो नहीं है। ऐसा वीडियो आपको पूरे चैनल पे या पूरे कंटेंट पे नहीं मिलने वाला, पूरे यूट्यूब के ऊपर नहीं मिलने वाला ऐसा वीडियो। यहां पे इतनी बड़ी सेलिंग के बाद में नेक्स्ट कैंडल अगर आपकी बुलिश हो जाए तो ये बताओ कितने लोग यहां पे लॉस बुक करेंगे, छुट्टी हो जाएगी रिटेलर्स की। और अगर आपने इस ट्रेड को देख के आपने पुट ऑप्शन खरीद ली तो आपका बैंड बजना पक्का है, क्योंकि थोड़ी देर के बाद तो ट्रेड बुलिश हो गया। आप कैसे करोगे? आपको यही नहीं पता ये रेजिस्टेंस है या नहीं है, ये जहां तक गिरा ये बाइंग जोन है या सप्लाई जोन है, आपको पता ही नहीं। ये सब चीजें उस ऐप में सिखाने वाला हूं, परेशान मत होइए। मैंने कहा पिन टू प्लेन, फ्री से पेड सब वहां रहने वाला है, वन रूफ के अंडर में, कहीं भटकने की जरूरत नहीं है आपको। यहां पे ये आपकी लॉस की गारंटी थी, करेक्ट। और देखते हैं और कुछ समझ में आता है क्या, बिल्कुल रैंडम, बिल्कुल रैंडम, कोई ऐसी कैंडल जो आपकी फेवरेट कैंडल हो, करेक्ट। ओके बताओ, कुछ दिखाई दे रहा है? चलो अब एक काम करते हैं, ये पांच मिनट की कैंडल है, डेली चार्ट के ऊपर चलते हैं। डेली चार्ट के ऊपर में ये बताओ, डेली चार्ट चल रहा है निफ्टी का, बिल्कुल लाइव चार्ट चल रहा है।
अगर हम बात करें ये वाली कैंडल की, ये वाली कैंडल की, इस वाली कैंडल में आप क्या डिसीजन लेंगे? ये बुलिश कैंडल है, मुझे समझ में आ रहा है, पर क्या इसका जो विक है वो आपको ये नहीं बता रहा कि यहाँ सेलर्स भी बैठे हुए हैं, बैठे हुए हैं ना। पर आप क्या देखेंगे, हरी कैंडल है, कलर हरा है, पर यहाँ सेलर्स भी हैं। उसके बाद में ये डॉजी बनने के बाद में कहा जाता है कि अप ट्रेंड में अगर डॉजी बने ट्रेंड रिवर्सल हो जाता है। कहा जाता है ना, अगर मान लीजिए बाजार ऐसे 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 जा रहा था और यहाँ पे एक डॉजी बन जाए तो बाजार वापस रिवर्स होना शुरू हो जाता है, ऐसा कहा जाता है। यहाँ पे डॉजी एक बनी, दो बनी, तीन बनी, बाजार अभी भी चलने में लगा हुआ है। कैसे ट्रेड करेंगे आप? तो ये एग्जैक्ट तरीका नहीं है ट्रेड करने का। ये देखिए, ये फिर से एक खतरनाक कैंडल लगातार, ये डेली कैंडल है। ये बाजार कहां से कहां गिरा देखिए, ये यहां पे देखेंगे बाईस हजार चार सौ के आसपास से ये बाईस हजार के नीचे का बाजार था। चार सौ से पांच सौ पॉइंट की मंदी आने के बाद में बाजार इसी रेंज में रहता हुआ फिर वापस से अप ट्रेंड में रिज्यूम हो गया। आप क्या ट्रेड कर सकते थे? जो कैंडल्स आ रही थी वो फिर बेयरिश थी, फिर भी बेयरिश थी, बेयरिश होने के बावजूद भी बाजार ऊपर चला गया। ये कौन बताएगा? ये सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन चेन बता सकती है। अगर आप एफ एंड ओ को ट्रेड करते हैं तो सबसे पहले आपको क्या सीखना है? ऑप्शन चेन को सीखना है। अब मेरी कोई क्लास नहीं है भैया, दो हज़ार बीस से पहले बहुत क्लासेस ली हैं, लोगों को आधे को समझ में आया, आधे को समझ में नहीं आया, तो मैंने क्लासेस को कर दिया बंद। अब जिस दिन आप मुझे कहेंगे सर ऑप्शन चेन क्लासेस दोबारा स्टार्ट कर दो, दोबारा से क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। बट उस सब के बारे में आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना होगा, देखूंगा पब्लिक को पसंद है या नहीं है, उसके बाद क्लासेस स्टार्ट करेंगे, नहीं तो कोई क्लासेस अभी नहीं होने वाली है। तो यहां पे आपको सीखना है ऑप्शन चेन को, उसके बाद आप बता कर पाएंगे कि भैया ये जोन बाइंग का जोन था, सेलिंग का जोन नहीं था। तो बाजार अगर इतना बड़ा गिरा है तो कम से कम पचास परसेंट रिट्रेस करेगा। ये पचास परसेंट का टारगेट कंफर्म था, दो सौ पॉइंट की रिकवरी कंफर्म थी। ये हम डेली करते हैं ट्रेडिंग रूम के अंदर में, डेली डेली की आदत है। पिछले दो ढाई साल से जब से ट्रेडिंग रूम चल रहा है वहां पे डेली एनालिसिस करते हैं, लाइव प्रेडिक्शन करते हैं। ट्रेडिंग रूम ज्वाइन करना है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और ज्वाइन करो। उसकी फीस भी छह हजार रुपये। आप बोलोगे हर चीज बेच रहा है क्या भाई? कुछ नहीं बेच रहा हूँ, छह हजार पर मंथ। क्या होगा यहाँ पे? नो टिप्स, कोई टिप नहीं मिलने वाली भैया, कोई टिप नहीं मिलने वाली। पूरे एक महीने साइकोलॉजी पे काम करेंगे, बाजार को सीखेंगे, समझेंगे कहाँ काम करना है कहाँ नहीं करना। फिबोनाची यूज करेंगे, ट्रेंड ट्रेडिंग कैलकुलेटर यूज करेंगे, ट्रेंड लाइन यूज करेंगे, आर एस आई यूज करेंगे, बहुत सिंपल सिंपल चीजें यूज करेंगे। और यहाँ पे ट्रेड आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे, ट्रेड कैसे ढूंढना है वो ढूंढेंगे, फिर ट्रेड में बनना है कि नहीं बनना वो देखेंगे। अगर बाजार यहां से रिवर्स कर रहा है तो यहाँ पे कॉल ऑप्शन लेनी चाहिए, कौन सी लेनी चाहिए ये सीखेंगे। अगर call option put option naked नहीं लेनी तो क्या स्ट्रैडल में काम कर सकते हैं, स्ट्रैंगल में काम कर सकते हैं, कोई और स्ट्रेटेजी बनाई जा सकती है, ये सब चीजें देखेंगे। इंस्टा ऑप्शन की हेल्प लेने की कोशिश करेंगे, बहुत सारा डेटा देखने वाले हैं। तो डेटा को कैसे यूज करना है सब लाइव मार्केट में सीखो, तब साइकोलॉजी आपके काम में आएगी। विपुल कौशिक कितनी स्ट्रेटेजी दे दे आपको बना के, विपुल कौशिक क्या कितने भी ट्रेनर्स आपको स्ट्रेटेजी देते हैं, आप ट्रेडर नहीं बन सकते जब तक आपका माइंडसेट कंट्रोल में नहीं है। अगर एक हरी लाल कैंडल को देख के अगर आपके पेट में दर्द हो जाता है, आपको आपकी धड़कन यहां तक सुनाई देती है, आपको लगता है यार ये तेरे लिए बना नहीं है, और उसी समय आपकी हनुमान चालीसा चालू हो जाती है, है ना, तो बाजार वाकई आपके लिए नहीं बना है, क्योंकि बाजार को CandleSticks को देख के ट्रेड नहीं कर सकते आप। ये कैंडल कैसे बनेगी, अगली कैंडल ग्रीन बनेगी रेड बनेगी, मैं सौ बार बताता हूं। और जब चाहो मेरा रियल लाइफ में आके टेस्ट ले सकते हो, रियल मार्केट में आपके आके मेरा टेस्ट ले सकते हो। आपको दस बार प्रूव कर दूंगा कैंडल हरी बनने वाली ग्रीन बनने वाली। क्यों? क्योंकि मैं ऑप्शन चेन का डेटा इतना क्लोजली वॉच करता हूं, वो मुझे अपने आप आगे से चल के बताता है कि भैया सपोर्ट आ गया, अब कैंडल हरी बनने वाली है। तो जब मुझे पता है कैंडल हरी बनने वाली है, मैं आराम से in the money call option का ट्रेड ले सकता हूँ। आप समझ रहे हैं, मेरी लाइफ में कहीं मैंने क्लेम नहीं किया कि मैं ऑप्शन मार्केट से ही करोड़पति बना हूं, नहीं, मैंने अच्छे खासे पैसे बनाए हैं स्टॉक मार्केट से, उसमें ऑप्शन का पार्ट सिर्फ इतना सा है। करना सब जानता हूं, करता थोड़ा थोड़ा सब कुछ हूं मेरी मर्जी से। हो सकता है मुझे इस प्रोडक्ट में लॉस हो, इसमें इस प्रोडक्ट में मेरे को प्रॉफिट हो, नेट में स्टॉक मार्केट में मैं प्रॉफिटेबल हूँ, बहुत बढ़िया से प्रॉफिटेबल हूँ। और जिस दिन मूड करेगा आपको अपना पी एंड एल वेंडल भी दिखा दूंगा। अभी वो कोई मूड नहीं है कि आपके साथ में ना डिबेट करने का, पर चिंता मत करो, तो पी एंड एल्स भी देखने आप मेरे ट्रेडिंग रूम में आओ, तीन दिन का फ्री ट्रायल रहता है, फीस देके जाओगे छह हज़ार रुपये की, तीन दिन तक आप बैठ सकते हो, मेरे प्रॉफिट लॉस देख सकते हो, वहाँ प्रॉफिट लॉस दिखा दूंगा, पसंद आए ठीक है, तीन दिन के बाद पूरी फीस लेके वापस चले आना, ये तो कर सकते हो, खुला इन्विटेशन है, ठीक है। तो यहाँ पे और ये सोच के मत आना ट्रेडिंग रूम में कि पैसे बनने वाले, भैया लॉस भी होता है, मैं आगे से चल के बोलता हूँ लॉस होते हैं, स्टॉप लॉसेस हम देखते हैं, हम डिस्कस करते हैं, ये अगर मुझे यहाँ खरीदना है ये स्टॉप लॉस होना चाहिए, लॉजिक डिफाइन करते हैं, वो ब्रेक होगा तो लॉस होगा, सीधी सी बात है ना। तो बेसिकली इस वीडियो को बनाने का पर्पज ये था कि अगर आप आने वाली कैंडल को नहीं बता सकते, ये देखिए अगर मैं ये डेली चार्ट के ऊपर बात करता और ये कैंडल यहां से देख रहे होते, एक भी रिटेल ट्रेडर के बस की ये नहीं था ये बता दे कि कल बाजार वापस ऊपर खुलने वाला है, क्या खुलने वाला है, कोई नहीं बता सकता, कोई नहीं बता सकता था कि इस कैंडल के बाद में नेक्स्ट कैंडल ग्रीन बनने वाली है, किसी के बस की नहीं था। ये रिट्रेसमेंट जो हरे वाली कैंडल है इसको कोई ट्रेड नहीं कर सकता था, सारे के सारे रिटेलर्स फेल हो जाते, लोग बी टी एस सी में पुट लेके जाते, बाजार गैप से खुलता, उसी दिन कत्लेआम चालू, पैसा बर्बाद। तो मैं आपको ये सच से इसलिए रूबरू कराना चाहता था कि कभी भी कभी भी आपको बड़े से बड़ी कैंडल, छोटे से छोटी कैंडल के बेसिस पे आप ट्रेड नहीं ले सकते। अब ये देखिए, ये एक जोन है, इस जोन के ऊपर में लगातार छोटी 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 डोजी, अप ट्रेंड था, बाजार रुक गया। आप क्या सोचोगे, बेरिश कैंडल है, रेड कैंडल है, इसका मतलब क्या है, शायद सेलिंग होने वाली है। नेक्स्ट डे आपको बताएगा कि सेलिंग है या नहीं है। नेक्स्ट डे सेलिंग हुई, उसके नेक्स्ट डे अब देखिए अगर ये कैंडल यहां होती, ये डॉजी कैंडल, तो आप क्या कहते, भैया गिरने वाला है, पक्की बात है, क्योंकि CandleSticks सीखी है, बाजार वापस ऊपर। दोस्तों उम्मीद करता हूं CandleSticks के इस पर्दे को फाश किया होगा और आपके दिमाग से जो वहम है कि सिर्फ CandleSticks के बेसिस पे ट्रेड करना चाहिए, ये आधा सच है। CandleSticks आपको जरूर बताते हैं कि उस टाइम फ्रेम में क्या हो रहा है, बट उसको रिकन्फर्म करने के लिए आपको ऑप्शन चेन को सीखना बहुत ज्यादा जरूरी है, मैंडेटरी है। अगर आप एफ एन ओ ट्रेड करते हैं, अगर आप Nifty, bank Nifty, fin Nifty, mid cap Nifty, Sensex, इन सब की ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं, फ्यूचर्स में ट्रेड करते हैं, तो आपके लिए option chain is a must. उसके बिना जब तक आप काम करेंगे, मैं लिख के देने को तैयार हूं, उसके बिना अगर आप ट्रेड करेंगे तो मैं आपको लिख के देने को तैयार हूं कि आप कभी भी एक सफल ट्रेडर नहीं बन सकते हैं, सफल इन्वेस्टर भी नहीं बन सकते। हालांकि जो एफ एंड ओ का सेगमेंट है वो ट्रेडिंग के लिए बना, इन्वेस्टमेंट के लिए नहीं बना। इन्वेस्टमेंट के लिए स्टॉक्स हैं, स्टडी कीजिए, फंडामेंटल्स कीजिए, रिसर्च कीजिए, टेक्निकल्स कीजिए, उसके बाद डिसीजन लीजिए कि ट्रेड लेना है या नहीं लेना। स्टॉक फाइंडिंग करने के लिए मैं आपकी हेल्प करता हूं इस चैनल के ऊपर में। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नाम रियल स्कैल्पर क्यों रखा है? क्योंकि हम डेली ट्रेडिंग में स्कैल्पिंग करते हैं, बहुत अच्छे स्कैल्पिंग समझने की कोशिश करते हैं। टिप्स के लिए मत आना भैया, बिल्कुल भी आपके लिए नहीं बना है। लाइव मार्केट में स्कैल्प ढूंढते कैसे हैं, कैसा ट्रेड बनना चाहिए, वो देखने की कोशिश करते हैं। हो सकता है आपको पसंद आए, हो सकता है आपको पसंद ना आए, पूरी फीस आप लेके जा सकते हैं, कोई भी यहाँ पे शोर शराबा नहीं होगा आपके साथ में, राइट। तो यहाँ पे डेली आपके सामने छह बजे एक वीडियो आ जाएगी, आपको समझाने की कोशिश करूंगा। बहुत सारे स्टॉक्स होंगे, आपको किसी स्टॉक के ऊपर वीडियो बनानी है वो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, अच्छा लगेगा तो उसके ऊपर वीडियो जरूर बनाएंगे। और जो चीज मुझे आपको सिखानी है टाइम टू टाइम आपको सिखाता रहूंगा। मेरे साथ देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, आपका प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much. Keep learning, keep earning, keep growing. जय हिंद।